एक बड़ा मजे का सवाल है, आपने थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के ऊपर लोगों को बात करते हुए सुना होगा और यूनिवर्स की जो फॉर्मेशन है उसके ऊपर बात करते सुना होगा, यानी यूनिवर्स कैसे फैल रही है, कैसे बन रही है, फॉर्म हो रही है, और इस धरती पर, इस पृथ्वी पर, इस अर्थ पर, इस दुनिया पर, इस गोले पर जिंदगी का आगाज कैसे हुआ है, ये एक बहुत बड़ा सवाल था। और याद रखें, जब भी उलझे हुए गुंजलों को या उलझी हुई गुत्थियों को सुलझाना हो तो हमेशा सिरे की तलाश में निकलें। सिरा कहते हैं उस आगाज को जहां से वो गुत्थी उलझती है। अगर आपने अपने अल्लाह को दरियाफ्त करना है, दोबारा पाना है, दरियाफ्त का मतलब यह है कि चीज एग्जिस्ट करती है, मगर ये मुल्हिद और ये मुनकर जो हैं ये भटक चुके हैं, इनकी अकलें काम नहीं करती, उस तरफ तवज्जो नहीं करते। तो अगर आपने अल्लाह को डिस्कवर करना है, अपने खालिक को जानना है, तो कहां जाना होगा? आगे नहीं, पीछे, शुरुआत में। आपको सारे सवालों के जवाब शुरुआत में मिलेंगे, in the beginning, not in the end. क्योंकि बिगिनिंग बताएगी कि क्या हुआ, बिगिनिंग बताएगी क्यों हुआ, और बिगिनिंग बताएगी किसने किया। अब कुरान में इसी तरफ तवज्जो दिलाई गई आयत आपके सामने, चैप्टर 29 वर्स 20 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी इनसे कहें, कुल सीरू फिल अर्द, ए नबी इनसे कहें जमीन में फैल जाओ, घूमो, फंजुरू कैफ बदा अल खल्क, तो इस सवाल की जांच कर लो कि यह तख्लीक शुरू कैसे हुई, ओरिजिन ऑफ द क्रिएशन, इस क्रिएशन की बिगिनिंग कैसे हुई, इसको दरियाफ्त कर लो। सुम्मा अल्लाहु युनशिउ नशअतल आखिरा, और फिर जब तुम इसको दरियाफ्त कर लोगे तो फिर याद रखना तुम समझ जाओगे कि अल्लाह दूसरी बार पैदा कैसे करेगा। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, जो इस कायनात का आगाज कर सकता है वो बेवकूफो क्या उसको दोबारा खड़ा नहीं कर सकता? दूसरी बार तो खड़ा करना ज्यादा आसान होता है। हम्म, तो कुरान ने भी इस सवाल की तरफ लोगों को लगाया कि फंजुरू कैफा बदा अल खल्क, तख्लीक शुरू कैसे हुई। अगर इसको समझ गए तो मसला हल हो जाएगा। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन की मैंने बात क्यों की थी? वो इसलिए कि अक्सर लोग जो मुल्हिदीन हैं वो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को खुदा की रिजेक्शन और अनफॉर्चुनेटली वही के तसव्वुर और दीन के तसव्वुर और पूरे के पूरे मैकेनिज्म को जो खालिक और मखलूक का ताल्लुक है उसको रिजेक्ट करने के लिए एवोल्यूशन को पेश करते हैं, जबकि एवोल्यूशन एक सेकेंडरी सब्जेक्ट है, असल सब्जेक्ट है ओरिजिन ऑफ द स्पीशीज, या ओरिजिन या beginning of the life, origin of the life. यह है असल सवाल कि इस धरती पर जिंदगी का आगाज कैसे हुआ, इस कायनात में वजूद का आगाज कैसे हुआ, ये वो असल सवाल थे। कुरान ने उस तरफ तवज्जो दिलाई, फंदुरू कैफ बदा अल खल्क, ये तो जान लो कि शुरुआत कैसे हुई, आगे दौड़ते हो, ਅੱਗਾ ਦੌੜ ਤੇ ਪਿੱਛਾ ਚੌੜ हैं।